हेलो डियर किड्स, इस वीडियो में हम lesson two use of alphabet पढ़ेंगे। बच्चों, पिछले लेसन में हमने पढ़ा था कि अल्फ़ाबेट्स क्या होते हैं। अल्फ़ाबेट मतलब कि अक्षर ए बी सी डी। अब हम समझेंगे कि अल्फ़ाबेट्स को हम सही तरीके से किस तरह यूज़ करते हैं। अल्फ़ाबेट किस लिए यूज़ किए जाते हैं बच्चों? अल्फ़ाबेट वर्ड्स को बनाने के लिए यूज़ किए जाते हैं। तो एक group of letters that must have some meaning, कुछ अक्षरों का वो समूह जिसका कुछ मीनिंग होता है, जो तब एक शब्द बनता है। वर्ड क्या होता है, शब्द क्या होता है? कुछ लेटर्स को, कुछ अक्षर्स को हम इस तरह से लिखते हैं कि जिसका एक मीनिंग निकलता है, उसको हम शब्द बोलते हैं। अब हम समझेंगे कैसे। जैसे कि यहाँ पर कुछ लेटर्स लिखे हुए हैं, I P P A E, ये कुछ लेटर्स हैं लेकिन इसका कुछ मीनिंग नहीं है। तो सही वर्ड क्या बनेगा इसका? Apple, A double P L E, apple. इसी तरह से डबल ओ बी के, ये कोई वर्ड नहीं हुआ क्योंकि इसका कुछ मीनिंग नहीं है। सही वर्ड क्या बनेगा? बी डबल ओ के, बुक। इसी तरह से ओ बी वाई, ये कोई मीनिंग नहीं है, वर्ड क्या बनेगा? बी ओ वाई, बॉय। इसी तरह से नेक्स्ट हम देखते हैं डब्ल्यू ओ सी, ये कोई वर्ड नहीं है, सही वर्ड क्या बनेगा? सी ओ डब्ल्यू, काउ। इस तरह से अलग-अलग हम लेटर्स को सही जगह पर रखकर हम नए-नए वर्ड्स को बना सकते हैं। अब यहाँ पर लेटर्स लिखे हैं T A C W H, ये कोई वर्ड नहीं है, सही वर्ड क्या है? W A T C H, watch. इस तरह से हम सेंटेंस में वर्ड्स बना सकते हैं अलग-अलग लेटर्स को कंबाइन करके। तो बच्चों, हमें क्या-क्या चीज़ें ध्यान में रखनी है इस लेसन में? हमने क्या सीखा कि जो किसी भी वर्ड की स्पेलिंग है वो हमेशा करेक्ट होनी चाहिए और हमें स्पेलिंग्स को ध्यान से सीखना चाहिए कि किसी वर्ड की क्या स्पेलिंग होती है। गलत स्पेलिंग्स अगर हम लिखते हैं तो उस वर्ड का कोई भी मीनिंग नहीं होता। जैसे कि अब हम यहाँ पर कुछ बॉडी पार्ट्स की राइट स्पेलिंग लिखेंगे, रॉन्ग स्पेलिंग लिखी हुई है उनको हम करेक्ट करके लिखेंगे। फर्स्ट वन लिखा है ओ एन एस ई, ये कोई वर्ड नहीं है, सही वर्ड क्या है? Nose, N O S E, nose. इसी तरह से सेकंड वर्ड क्या बनेगा? Hand, H A N D, hand. Third word क्या बनेगा? F I N G E R, finger. Fourth word क्या बनेगा? Knee, K N double E, knee. इसी तरह से नेक्स्ट Lips, L I P S. इसके बाद ears, E A R S. इसके बाद eyes, E Y E S. इसके बाद leg, L E G leg. इसके बाद hair, H A I R hair. तो इस तरह से बच्चों हमने देखा कि हमने लेटर्स को सही सीक्वेंस में अरेंज करके नए नए वर्ड्स बना लिए, बॉडी पार्ट्स की स्पेलिंग लिख ली। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। यहाँ पर हमें फिल इन द ब्लैंक्स में कोई एक लेटर लिख करके वर्ड को कंप्लीट करना है। जैसे पहला वर्ड क्या बनेगा? बी ई डी बेड और डी ओ जी डॉग। इसी तरह से next E double G egg और एफ ए एन फ़ैन। इसके बाद ए एक्स सी एक्स और C A P cap, H O R S E horse और आई सी ई आइस। इस तरह से बच्चों नए नए लेटर्स को हम ऐड करके नए नए वर्ड्स बना सकते हैं। अब हम कुछ नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ये क्या स्पेलिंग है? रॉन्ग लिखी है। यहाँ पर हम क्या लिखेंगे? C H A I R chair. इसी तरह से L A M P lamp. इसी तरह से L I O N lion. इसी तरह से जी I R L girl. बाकी के वर्ड्स को हम अपने आप से इस तरह करेक्ट स्पेलिंग लिख सकते हैं। तो बच्चों हमें हमेशा लेटर्स को सही तरह से वर्ड की स्पेलिंग को लर्न करना चाहिए, क्योंकि अगर हम रॉन्ग स्पेलिंग लिखते हैं तो उस वर्ड का कोई भी मीनिंग नहीं होता है। तो इस तरह से हमने सीखा इस लेसन में कि किस तरह से हम वर्ड को बनाते हैं। Thank you.